ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। आज मैं सुरेंद्र वर्मा द्वारा रचित सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक नाटक में अभिनय और दृश्य योजना का सफल प्रयोग, इसका शीर्षक है अभिनय और दृश्य योजना का सफल प्रयोग सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक। अब देखेंगे, हम सब जानते हैं, यह सर्वविदित सत्य है कि नाटक का मूलाधार रंगमंच है, इसलिए नाटककार रंगमंच के आधार पर ही नाटक का सृजन करता है। सफल नाटककार को रंगमंच की स्पष्ट परिकल्पना होती है, जिसके अभाव में नाटक लिखा तो जाता है पर रंगमंच पर प्रदर्शित नहीं होता। नाटक का रंगमंचीय होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। सफल रूप से प्रदर्शित नाटक को ही सफल नाटक माना जाता है। नाटककार नाटक की रचना रंगमंच पर प्रदर्शित करने के लिए ही करते हैं। नाट्य लेखन का उद्देश्य ही है उसे रंगमंच पर प्रदर्शित करना। प्रसिद्ध आधुनिक नाटककार मोहन राकेश, लक्ष्मीनारायण लाल और सुरेंद्र वर्मा भी इसी मत में विश्वास रखते हैं कि जो नाटक प्रदर्शन की क्षमता से वंचित हो वह सफल नाटक नहीं है। रंगमंची विशेषताओं को अभिनय, रंग सज्जा तथा पर्दे, ध्वनि एवं प्रकाश व्यवस्था के आधार पर परखने की प्रथा पाई जाती है। नाटककार सुरेंद्र वर्मा के नाटकों में अभिनय, रंग सज्जा तथा पर्दे, ध्वनि एवं प्रकाश व्यवस्था के आधार पर अनेक विशेषताएं पाई जाती हैं। सूर्य के अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक नाटक में शीलवती, ओक्काक, महामात्य, महाबलाधिकृत और अन्य पात्रों द्वारा वाचिक एवं आंगिक अभिनय रसोद्घाटन करता है। नाटक के प्रारंभ में ही महत्तरिका का गहरी सांस लेते हुए कहना, मुझसे सहन नहीं हो रहा है वह श्रृंगार इसलिए, दर्शक में उत्सुकता उत्पन्न कर देता है। फिर फीकी मुस्कान द्वारा अनहोनी की ओर इंगित करते व्यंग्य करना भी नाटक के प्रारंभ से ही दर्शक को पकड़ कर रखता है। ओक्काक का अन्तर्मुख-सा होकर दिन गिनती करना, दोनों हथेलियों से माथा ठोकना, दृष्टि बचाकर ग्लानि मिश्रित क्रोध में आना, ओक्काक की ग्लानि, क्रोध, आत्मविश्वास की कमी और निस्सहायता को दर्शाता है। नाटक के शुरू से अंत तक ओक्काक की आंगिक चेष्टाओं में और वाचिक अभिनय में निस्सहायता, ग्लानि और क्रोध पूर्णतः झलकता है। ओक्काक का अभिनय श्रोताओं में उसके प्रति सहानुभूति जगाता है। ईश्वर को संबोधित करता यह अभिनय ओक्काक की दुस्थिति को प्रकट करता है। यदा ओक्काक कीजता हुआ, लेकिन कैसा है बनाने का यह ढंग, इसका रूप क्या होगा, कुछ आगे बढ़ जा बढ़ आता है। दोनों हाथ ऊपर उठाकर बर्राए स्वर में, हे प्रभु, क्या संसार की सारी ग्लानि मेरे ही बाग में आनी थी? फिर कहते थे, दोनों कानों पर हाथ रखकर ऊंचे स्वर में, मत बोलिए मेरे सामने यह शब्द, मुझे इस शब्द से घृणा है, धर्म नटी। विवश रूप में लंबी सांसें लेना और दोनों कानों पर हाथ रखने का अभिनय ओक्काक की मानसिक स्थिति को प्रकट करता है। शीलवती का अभिनय इस नाटक की सफलता का मूल एवं मुख्य कारण है। पहले अंक के अभिनय में शारीरिक भंगिमाओं की कमी शीलवती के आत्मविश्वास का सूचक है, जबकि दूसरे अंक में प्रतोष के साथ उत्साह देखा जा सकता है। प्रतोष के बाहु मूल पर कपोल रगड़ना, अधरों से छूकर फिर उसके बाहों में समेटने का अभिनय दर्शक की धड़कन को तेज कर देता है। शीलवती के द्वारा ऐसा अभिनय करवाकर सुरेंद्र वर्मा दर्शक के इंद्रियों को उत्तेजित करता है। तीसरे अंक में प्रतोष से शारीरिक तृप्ति पाकर लौटने के बाद शीलवती के आंगिक एवं वाचिक अभिनय में तीव्रता देखी जा सकती है, जो उसके आत्मविश्वास, तृप्ति एवं परिपूर्णता को बताता है। शीलवती की कसम कसाना, कसमसाना, ठंडी सांस भरना, गहरी सांस लेकर सूंघने का अभिनय करके ओक्काक को छिड़ाने का यह सफल प्रयत्न। यथा ओक्काक मंदस्मित से, तो कैसी बीती रात? शीलवती कसमसाकर ठंडी सांस के साथ, पता ही ना चला कि कब बोर हो गई। और तुम्हारी? ओक्काक कुछ ठहर कर हल्की मुस्कान से, यह शयन कक्ष साक्षी है, ये भित्तियां और गवाक्ष, यह गंध कैसी है? शीलवती हंसती हैं कुछ ऊंचे स्वर में, बोलो ना, कैसी हैं यह गंध? फिर हंसती हैं, अंग राग हर शब्द पर नाही में सिर हिलाती हैं। गोरोचन लाक्षारस सुरभि। शीलवती उन्मादिनी सी, नहीं, कुछ भी नहीं। ओक्काक विफल होकर तब फिर शीलवती सूंघने की गहरी सांस लेकर सूंघो, पहचानो। ओक्काक तीव्र स्वर में शीलवती।
शीलवती स्थिर दृष्टि से देखती हैं, इस गंध से तुम्हारा कोई परिचय नहीं, अगर होता तो कल की यह रात न मेरे जीवन में आती न तुम्हारे। ओक्काक किंग कर्तव्य विमूढ़ सा कक्ष का आधा चक्कर लगाता है, एकाएक दाएं द्वार की ओर मुड़कर महत्तारिका महादेवी के स्नान की व्यवस्था हो। शीलवती उतनी ही ऊंचे स्वर नहीं, सहज स्वर में अभी नहीं। शीलवती का अभिनय दर्शक को यह अनुभव कराता है शीलवती ने प्रतोष के साथ काम में कैसी तृप्ति पाई है। शीलवती का अभिनय इतना प्रभावशाली है कि मानव विवाहित दर्शक अपने अनुभवों को याद करने लगता है और अविवाहित दर्शक इस प्रक्रिया से गुजरना चाहता है। उसके बाद शीलवती का एक के बाद एक करके महामात्य, महाबलाधिकृत और राजपुरोहित से आत्मविश्वास के साथ आंखों में आंखें मिलाकर प्रश्न करने का अभिनय अति उत्तम है। शीलवती से ऐसा अभिनय करवाकर नाटककार सुरेंद्र वर्मा ने दर्शक को उत्तेजित किया है और दर्शक शीलवती से पूरी तरह जुड़ जाता है और रचनाकार के उद्देश्य को स्वीकार करता है। दृश्य योजना को लेकर समय के साथ अनेक बदलाव आ रहे हैं। विज्ञान का प्रभाव रंगमंच पर भी पड़ने लगा है। इसलिए एक सा प्रतीत दृश्य योजना, रंग सज्जा और दृश्य बंद को अलग-अलग करके देखा जा रहा है, <clears throat> जबकि सबको मिलाकर रंग सज्जा कहने का प्रचलन है। दृश्य बंद और दृश्य सज्जा में सूक्ष्म अंतर है। दृश्य बंद वह रंग संस्कार हैं जो पूरे नाटक में एक सा रहता है, जबकि दृश्य सज्जा को दृश्य विशेष के समाप्त होने पर रंगमंच से हटा लिया जाता है। साठोत्तर नाटकों में एक दृश्य बंद को प्रकाश योजना के द्वारा कई दृश्यों या दृश्य सज्जा के रूप में प्रतिष्ठित करने की नवीन प्रथा का प्रयोग हुआ है। सुरेंद्र वर्मा ने एक ही दृश्य बंद को प्रकाश योजना के द्वारा अलग-अलग दृश्यों या अलग-अलग कालावधि के रूप में प्रदर्शित किया है। सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक में नाटक का दृश्य बंद राजप्रासाद का शयन कक्ष है। नाटक सूर्यास्त, रात्रि के विभिन्न पहर और सूर्योदय तीन अंकों में पूरा होता है। तीनों को एक ही दृश्यबंध में बांध दिया गया है। नाटककार ने इसके लिए संदूकीय दृश्यबंध अर्थात बॉक्स सेट की कल्पना की है। नाटक का दृश्यबंध ऐसा है कि राजप्रसाद का शयन कक्ष, मंच की अगली सीमा पर दाई ओर बाई ओर एक एक द्वार, दाएं के बाद मदिरा कोष्ठ, बाएं के बाद चौकी पर दर्पण एवं प्रसाधन सामग्री, सामने आसंदी, बाई ओर बड़ा जाल गवाक्ष, भाई तथा सामने की दीवार के लगभग मध्य भाग से लेकर दोनों दीवार के सम्मिलन एक मंच के बीचों बीच ऊपर से लटकता मुक्तालाप, सामने की दीवार के पास शैया, कुछ आसन एवं चौकियाँ। एक इस एक दृश्य बंद के द्वारा नाटककार ने तीन अंकों और तीन अलग अलग समय के पहरों को आसानी से प्रस्तुत किया है। नाटक में शैया एक प्रमुख बिंदु के रूप में उभर कर आता है। शैया सारे नाटक की केंद्रीय संवेदना को प्रकट करता, नाटक का निर्णायक बिंदु रखता है। इस दृश्य बंद की सराहना करते हुए जयदेव तनेजा लिखते हैं कि नाटककार ने दृश्य बंद को पर्याप्त लचीला बनाकर ओक्काक तथा महत्तारिका और प्रतोष तथा शीलवती के समानांतर चलते दृश्यों को उनके पूरे वैषम्य और नाट्य वैभव के साथ कलात्मकता से प्रस्तुत किया है। एक ही सेट में नाटककार ने दृश्य बदलते ही कभी ओक्काक तथा महत्तारिका, फिर प्रतोष तथा शीलवती और फिर ओक्काक को बताया है। नाटक के पहले अंक में राज प्रांगण के दृश्य को महत्तारिका गवाक्ष से देखने और राज प्रांगण में नागरिकों की भीड़ और शीलवती का प्रतोष को जयमाला पहनाने के कृत्य की जानकारी ओक्काक को देने का दृश्य सुरेंद्र वर्मा की प्रयोगशीलता का परिचय देता है। नाटककार ने यहाँ पर राज प्रांगण के दृश्य को ना बताकर एक ही सेट से काम लिया और राज प्रांगण के दृश्य को बताने से ज़्यादा महत्वपूर्ण शयन कक्ष में पीड़ा, विवशता, जिज्ञासा और करुणा का अनुभव कर रहे ओक्काक और उसकी प्रतिक्रिया को दर्शकों तक पहुंचाकर उस पात्र के साथ सहानुभूति उत्पन्न करना है। इसी दृश्य के बारे में पांडे विनय भूषण का कहना है कि महत्तारिका द्वारा गवाक्ष से राज प्रांगण के दृश्य का चित्रण शास्त्रीय दृष्टि से सूच्य और दृश्य का मिश्र प्रयोग होने के कारण एक अनूठा शिल्प प्रयोग बन गया है। नाटककार ने यहाँ नाटककार सुरेंद्र वर्मा ने राजप्रासाद के शयन कक्ष का प्रयोग प्रतोष के शयन कक्ष के रूप में किया है। नाटक में ओक्काक और प्रतोष के लिए वह एक शैया अलग अलग शैया अलग है। श्रोता के लिए वह शैया एक ही है, उस पर शीलवती को लेने देने वाला व्यक्ति अलग है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन नारायण, भारत माता की जय।